लखी सुराय के बढ़या थाना शेत्र अंतरगत मुखे बाजार एने चस्री के किनारे रात्री गस्ती के दौरान स्री मार्केट इस्थित जुएलरी दुकान एवं मने दुकानों के पास साथ से आच आत्मी को संदिग दवस्ता में देखा गया जिसकी सूचना अस्थानी लो पास भेजा गया वही पुलिस बलके दौरा स्री मार्केट को घेर कर छापे मारी की गई तो वहां पर संदिग दिव्यक्ति जंगल की और भागने का प्रयास करने लगे जिसमें से एक व्यक्ति को पुलिस ने पकड़ लिया एवं मने अंधेरा और कुहासा का लाब उठा कर भागने में सफल रहें वहीं पकड़े गए व्यक्तियों की जब तलासली ली गई तो उनके पास से एक देशी कट्टा एवं दस जिंदा गोली बरामद हुए वहीं पूश्टाश करने पर बताया की बंदया जिला उत्र प्रदेश का रहने वाला है और करीब साथ व्यक्ति भाथी रामपल और खेम सिंग जो की दोनों ही बंदया जीरा उत्र प्रदेश का रहने वाला है जिसकी गिरफतारी पचना रोट से हुई है वहीं अन्य चार अभियुक्त अभी भी फरार चल रहे हैं जिनकी गिरफतारी है तुलकी सराय पुलिस लगतार शापमारी कर रही ह प्रदेश के है और यहां पचना रोड में किराये पे रहके और कुछ कुरसी बिनने का और ऐसा कुछ काम करते थे और उसी बहाने ये लोग चोरी और रेकी करने के काम करते थे और चोरी करते थे तो इन तीनों का बाकी इन लोगों के और चार लोग है जो नाम आया है उन लोगी ग्रफ्तारी के लिए नहतार पर रियास चल रहा है जो ग्रफ्तार हुआ है व्योगत ताराचन यह नरायनपूर थाना कादर चौक तहसील बदाईयू उपतर प्रदेश का है उसके साथ में यह हत्या और साथ में गोली भी जिन्दा करते उस भी बरामद हुई है उसने घटना इस्तर पर एक फाइरिंग भी की है अपने बचाओं में जब उसे लगा को घिर गया है तो उसने फाइरिंग भी की थी लेकिन किसी कोई हतात नहीं हुआ है और उसको हम लोग